Hello everyone, welcome back to ilham hustle karo, your English learning channel. Practice makes a man perfect. It means that daily practice करने से आप अपनी learning और speaking skills को enhance कर सकते हैं. तो अपनी English learning skills को बेहतर बनाने के लिए ilham hustle karo को subscribe कर लीजिए और bell बेटन को double click करके notifications on कर लीजिए. तो चलिए आज की वीडियो start करते हैं. पुर्षकून रहें या पुर्षकून अंदाज में आगे बढ़ें इंग्लिश में कहेंगे टेक इट इजी इसे बाहर ले जाओ टेक इट आउटसाइड इसे दिल पर मत लो डाउन टेक इट तू हाट डाउन टेक इट तू हाट ब्राए मेहरबानी एक तरफ हो जाए टेका साइड प्लीज अब एक वकवा ले लो टेका ब्रेक नाउ टेका ब्रेक नाउ चलो चाए पीते हैं लेट्स टेका टी लेट्स टेका टी वो अपनी जुमेदारियां संजीर्गी से नहीं लेता मेरे साथ रपीट किजिए परेशानी मत लें वक्त ले ले जल्दी नहीं है टेक योर टाइम अपनी दुआ वक्त पर लें टेक योर मैडिसन्स आउ टाइम टेक योर मैडिसन्स आउ टाइम मुझे मार्किट ले चलो टेक मी टुदा मार्किट ज्यादा वक्त मत ले ना डाउन टेक लाउंग गहरी सांस लो टेक आ डीप ब्रेथ इसमें कितनी देर लगती है ब्राय महर्वानी ये सीट ले लिं प्लीज टेक दिस सीट जो चाहे ले लो टेक अनिफिंग यू वांट अपना ख्याल रखना टेक केर अफ यूरसेल्फ आएए यहाँ एक तस्वीर लेते हैं हमारा नेक्स सेंटेंस है बस के जरीए कितना वक्त लगता है उसने उसे अराम करने का मशुरा दिया इस दवा को खाने के बाद लें टेक दिस मैडिशन आफ्टर मील वहां जाने में कितना वक्त लगेगा इंग्लिश में आप कहेंगे तुम्हें इस मोका का फाइदा उठाना चाहिए यू शुद टेक अडवांटेज आफ दिस अपर्चूनिटी आपको अपने साथ छतरी या छाता ले जाना चाहिए इंग्लिश में कहते हैं यू शुद टेक अन अंब्रेला वीडियो तुम इतने गुसे में क्यों हो? अराम करो रपीट कीजिए ब्राय मेहरबानी अपने जूते बाहर उतार दे प्लीज टेक अफ यूर शुज आउटसाइड प्लीज टेक अफ यूर शुज आउटसाइड तुम इससे कहां ले जा रहे हो? वेर आर यू टेकिंग दिस? वेर आर यू टेकिंग दिस? वेर आर यूर शुज आई लेकिंग दूर शुज आउटसाइड़न देकिंग तुम आर यू लेकिंग दिस? झाल झाल